हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? होप आप सभी ठीक होंगे। तो हमने एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट करके रखी हुई है मॉडर्न इंडिया पे, तो उसकी आज ट्वेंटी फोर्थ वीडियो है। अगर आपने पहले वीडियो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर उनको भी देख सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे ट्राइबल अपराइजिंग या Tribal Revolt और ट्राइबल मूवमेंट पढ़ेंगे, जो एटीन्थ और 19th सेंचुरी के बीच में हुए थे। तो वन बाय वन वो देखेंगे। आज हम देखेंगे 28 ट्राइबल अपराइजिंग, ठीक है। तो एक ही वीडियो में हम सब ट्राइबल अपराइजिंग देखेंगे। तो इसमें क्या-क्या मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, इसमें पूछे जाते हैं, एक तो डेट पूछी जाती है, ईयर पूछा जाता है कि कब से कब तक हुआ था, रीजन पूछा जाता है कि कहाँ हुआ था, कॉज पूछा जाता है कि क्यों हुआ था, और इसके मेन लीडर कौन थे इस रिवोल्ट के, ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो करते हैं तो आज का टॉपिक स्टार्ट। तो Tribal Revolt और अपराइजिंग और Movements in India जो बिटवीन एटीन्थ और 19th सेंचुरी में होते हैं वो देखेंगे हम, ठीक है। पहले इनके कॉजेज पढ़ते हैं और फिर वन बाय वन आगे देखते हैं हम, ठीक है। तो कॉजेज क्या थे? एक तो ब्रिटिश की एक्सटें-, ब्रिटिश रूल की एक्सटेंशन हो रही थी, जो ये पीजेंट ये ट्राइबल के एरियाज थे वहाँ पे, जिसकी वजह से जो ट्राइबल लोग थे वो नाखुश थे। और दूसरे तो एक तो दूसरे जो प्लेन्स के लोग थे, चाहे वो ज़मींदार थे चाहे मनी लैंडर थे, वो कब्जा कर रहे थे किसकी लैंड पे, ट्राइबल, ट्राइबल ग्रुप थे उनकी लैंड पे, तो जिसकी वजह से ये जो रिवोल्ट हैं ये देखने को मिले थे। और उसके बाद नेक्स्ट और कौन सा काज था, एक तो क्या कर रहे थे जो ब्रिटिशर क्या कर रहे थे, जो फॉरेस्ट में क्या कर रहे थे, फॉरेस्ट जोन में अपना कंट्रोल ला रहे थे, तो जिसकी वजह से अब उनको जो ट्राइबल ग्रुप थे उनको कोई अधिकार नहीं दे रहे थे फॉरेस्ट में, जिसकी वजह से भी हमें देखने को मिलते हैं ट्राइबल मूवमेंट। और क्या जो क्रिश्चियन मिशनरीज थे वो क्या कर रहे थे, वो इन रीजन्स में आए और क्या करने लगे, इनकी जो ट्रेडिशनल कस्टम थे उनमें इंटरफेयर करने लगे। तो ये सब रीज़न थे जिनकी वजह से ये ट्राइबल अपराइजिंग मूवमेंट और रिवोल्ट हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो वन बाय वन अब, अब हम देखेंगे इन सब के बारे में, जो 28 ट्राइबल अपराइजिंग थी वन बाय वन हम देखेंगे अब, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सी देखते हैं, संन्यासी रिबेलियन, जो कब से कब तक हुआ था, 1770 से लेकर 1771 तक, ठीक है। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे हुआ था, ये बंगाल में हुआ था। रीजन क्या था इसका, रीजन क्या था कि जो सन्यासी पे, जो संन्यासी लोग थे उनको होली प्लेसेस में जाने से मना कर दिया गया था ब्रिटिश के द्वारा, जिसकी वजह से ये संन्यासी रिबेलियन हुआ था। कहाँ पे, बंगाल में, ठीक है। तो इसके लीडर कौन थे, किसकी अध्यक्षता में ये हुआ था, मजनू शाह और भवानी पाठक, सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये लीडर हैं, मजनू शाह और भवानी पाठक, सुप्रीम इंपॉर्टेंट। इसके बाद ही एक बुक भी लिखी थी बंकिम चंद्र चटर्जी ने, जो लिखी थी 1882 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट कौन सी बुक थी? आनंद मठ, जिसमें एक सॉन्ग भी है वंदे मातरम, इसमें ही है। और ये किस पे बेस्ड थी? ये इसी संन्यासी रिबिलियन पे बेस्ड है। सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये बात भी आपको as it is he remember रखनी है, ठीक है। तो ये किसके अगेंस्ट था? ये ब्रिटिश के अगेंस्ट था, ताकि उन्होंने जो होली प्लेसेस पे जाने से मना कर दिया था किसको? सन्यासीज को, ठीक है। तो नेक्स्ट कौन सा रिबेलियन है? नेक्स्ट है पहाड़ियाज, पहाड़ियाज, पहाड़ियाज रिवेल्ट, पहाड़ियाज रिवेल्ट है। नेक्स्ट कब हुआ था? 1778 में हुआ था पहाड़ियाज रिवेल्ट, सुप्रीम इंपॉर्टेंट रिवेल्ट है। ये भी किसके अगेंस्ट हुआ था? ये भी ब्रिटिश जो एक्सपेंड, एक्सपेंड कर रहे थे टेरिटरी को, उसके अगेंस्ट हुआ था Pahadiyas revolt, supreme important revolt है। कब हुआ था? 1778 में हुआ था। कहाँ पे देखने को मिलता है ये? ये छोटा नागपुर रीजन ऑफ झारखंड में देखने को मिलता है, सुप्रीम इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो कहाँ पे हुआ था ये? छोटा नागपुर रीजन झारखंड में, ठीक है, सुप्रीम इंपॉर्टेंट। और इसकी किसके प्रोमिनेंट इसके लीडर कौन थे पहाड़ियाज रिवोल्ट के? तो ये थे राजा जगन्नाथ, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, ये बात भी आप रिमेंबर रखोगे, ठीक है। बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछी जाते हैं ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है चोर राइजिंग और जंगल महाल रिबिलियन, ये कब से कब तक हुआ था? 1771 से लेकर सेवन एटीन जीरो नाइन में हुआ था, ठीक है। सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये डेट भी एज it is remember रखनी है। तो ये हुआ कहाँ कहाँ पे था? माधनपुर, बांकुरा और मानभूम एरिया वेस्ट बंगाल में देखने को मिलता है, मिला है। कहाँ, कौन सा चोर अपराइजिंग कहाँ पे हुआ था? वेस्ट बंगाल के मादनपुर, बांकुरा और मानभूम एरिया वेस्ट बंगाल में हुआ था। कौन सा चोर अपराइजिंग और जंगल महाल रेबेलियन कब से कब तक हुआ था ये? 1771 से लेकर 1809 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट डेट है, ये भी रिमेंबर रखोगे, ठीक है। तो क्यों हुआ था? जो लैंड रेवेन्यू पॉलिसी थी ना ईस्ट इंडिया कंपनी की, ठीक है, वो इनके सर्वाइवल के लिए डेंजर थी, तो इसी की वजह से ये जो रिबिलियन है ये स्पार्क हुआ था। तो इसके लीडर कौन थे? दुर्जन सिंह इसके लीडर थे। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है Durjan Singh, supreme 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 important is Durjan Singh. Next अगला रिबिलियन पढ़ते हैं, अगला रिवोल्ट पीजेंट, अगला Tribal Revolt पढ़ते हैं, ट्रेवनकोर रिवोल्ट। ये कब से कब तक हुआ था? 1807 से लेकर 1809 के बीच में हुआ था ये ट्रेवनकोर रिवोल्ट, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है। तो इसके मेन लीडर कौन थे जिन्होंने, जिनकी अध्यक्षता में ये हुआ था? विलू थम्बी, ठीक है, ये दीवान थे, प्राइम मिनिस्टर थे किसके? ट्रेवनकोर स्टेट के, ठीक है। कौन? Velu Thampi, very important name है ये, ठीक है। तो रीजन क्या था इन पे, क्या हो रहा था कि जो ट्रेवनकोर स्टेट थी इनके ऊपर ब्रिटिशर ने बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बर्डन डाल दिया था थ्रू सब्सिडायरी अलायंस, ठीक है। तो सब्सिडायरी अलायंस मैं नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगा कि क्या था ये, किस तरीके से इसके थ्रू जो है वो स्टेट्स हड़पी जाती थी, कुछ स्टेजेस थी थ्रू विच जो भी स्टेट एरिया जो हड़पे जाते थे सब्सिडरी अलायंस के थ्रू, ये हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे।
ठीक है। तो उसके बाद एक तो ठीक है, तो इसकी किसकी वजह से जो दीवान विलू थम्बी थे इनको हटाने की बात करी गई, किए थे, इनको हटाया गया, जिसकी वजह से ही ये जो ट्रेवनकोर रिवोल्ट हुआ था 1807 और 1809 में, ठीक है। कहाँ पे हुआ था? ट्रेवनकोर प्रेजेंट डे केरला में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, ये रिमेंबर रखोगे, Travancore revolt. Next tribal revolt पढ़ते हैं, पाइका रिवोल्ट। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है Paika revolt, very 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 important है। पाइका रिवोल्ट कब से कब तक हुआ था ये? 1817 से लेकर 1818 में देखने को मिलता था ये। कौन सा पाइका रिवोल्ट कब हुआ था? 1817, 1818 में। कहाँ पे? उड़ीसा में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट, इसके लीडर कौन थे जिनकी अध्यक्षता में ये हुआ था? इसके थे बख्शी जगबंधु, बख्शी जन जगबंधु थे इसके लीडर, ठीक है। रीजन क्यों था? एक तो 1803 में क्या हुआ था कि जो पाइकास थे उनको डिसबैंड कर दिया था सर्विसेज से, ठीक है। तो जिसकी वजह से ये जो पाइकास थे ये क्या थे? एक ट्रेडिशनल मिलिटियाज थे, किसकी? स्टेट ऑफ उड़ीसा के, ठीक है। तो इनको बैन कर दिया था, डिसबैंड कर दिया था, जिसकी वजह से ये पाइका रिवोल्ट हुआ था कब? 1817 से लेकर 1818 में, ठीक है। तो ये भी ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू पॉलिसी के अगेंस्ट में भी देखने को मिलता है ये पाइका रिवोल्ट। नेक्स्ट है भील रिवोल्ट, जो 1818 से लेकर 18 1848 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था ये? गुजरात में, पंचमहल एरिया ऑफ गुजरात में देखने को मिलता था ये। कौन सा भील रिवोल्ट देखने हुआ था कहाँ पे? पंचमहल एरिया ऑफ गुजरात। कब हुआ था? 1818 से लेकर 1848 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, तो ये भी आप रिमेंबर रखोगे। तो इसके लीडर कौन थे जिनकी अध्यक्षता में ये भील रिवोल्ट हुआ था? एक दशरथ थे, रूप रूपा सिंह और जारिया भगत, ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट लीडर थे किसके? भील रिवोल्ट के। तो ये किसके खिलाफ हुआ था? ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हुआ था, क्योंकि उनका जो ट्रीटमेंट था भील के रिगार्डिंग वो अच्छा नहीं था, तो इस वजह से ये जो है भील रिवोल्ट देखने को मिला था, ठीक है। कब? 1818 से लेकर 1848 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट रिवोल्ट था भील रिवोल्ट। नेक्स्ट आगे अगला रिवोल्ट पढ़ते हैं, tribal revolt, Ramoshi revolt. Supreme important is Ramoshi revolt. कब से कब तक हुआ था ये? 1822 से लेकर 1829 में हुआ था। कहाँ पे? महाराष्ट्र में, ठीक है। कहाँ? पूना, सतारा और बदामी ये एरिया थे किसके? महाराष्ट्र के एरिया हैं, वहाँ पे देखने को मिला था ये रामोसी रिवोल्ट 1822 से लेकर 1829 में हुआ था महाराष्ट्र में, ठीक है। तो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इसके कौन कौन से लीडर थे। तो ये भी सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, इसके लीडर भी आपको पता होने चाहिए। इसके लीडर थे चित्तर सिंह, चित्तर सिंह, नरसिंह दत्तात्रेय दत्तात्रेय और उमाजी नायके और वासुदेव बलवंत फड़के, इनको वासुदेव बलवंत फड़के को रॉबिन हुड ऑफ महाराष्ट्र भी बोलते हैं। तो इन सब की अध्यक्षता में, ठीक है, ये रिवोल्ट देखने को मिला था, ठीक है। तो ये क्यों हुआ था? जो पेशवा की टेरिटरी थी ना, वो ले गए थे कौन? ब्रिटिशर, उन्होंने नेक्स्ट कर दी थी, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट फैला था। तो ये सब वजहें थी जो रामोसी कम्युनिटी को फेस करनी पड़ी थी, जिसकी वजह से ये रामोसी रिवोल्ट हुआ था, ठीक है। तो बाद में चलते एम्प्लॉयमेंट ग्रांट हुई, ठीक है, तो रिक्रूटमेंट में रिक्रूटमेंट भी हुई आर्मी में रामोसी कम्युनिटी की, जिसके चलते ये रिवोल्ट खत्म हो गया था, ठीक है। तो नेक्स्ट रिवोल्ट पढ़ते हैं, Tribal Revolt कौन सा? हो अपराइजिंग, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है ये हो अपराइजिंग भी कब से कब तक रही थी? ये 1820 से लेकर 1832 में हुई थी। ये कहाँ पे हुई थी ये? तो ये हुई थी झारखंड में, ठीक है। शंखभूम और छोटा नागपुर रीजन ऑफ झारखंड, वहाँ पे देखने को मिलती थी ये हो अपराइजिंग। तो इसके लीडर कौन थे? राजा पराहात, राजा पराहात इसके लीडर थे। सुप्रीम इंपॉर्टेंट, किसके अगेंस्ट, रीजन क्या था इसके अगेंस्ट हुई, ठीक है। तो जो एक तो जो उनका एरिया था, उनकी लैंड थी, उनकी सोसाइटी में थोड़ा चेंज लाया था किसने? मनी लेंडर मर्चेंट और ब्रिटिश ने, इसी की वजह से इनके अगेंस्ट हुआ था। मनी लेंडर मर्चेंट और ब्रिटिश के अगेंस्ट हुआ था हो अपराइजिंग। कब? 1820 से लेकर 1832 में। कहाँ पे? झारखंड में। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? राजा पराहात की अध्यक्षता में। नेक्स्ट ट्राइबल मूवमेंट पढ़ते हैं हम, Koli uprising, supreme important uprising है कोली अपराइजिंग। कब से कब तक हुई थी ये? 1824 से लेकर 1848 में हुई थी। कहाँ पे? ठीक है, तो ये कहाँ पे हुई थी? और महाराष्ट्र में देखने को मिलती थी कोली अपराइजिंग, गुजरात और महाराष्ट्र में हुई थी। किसके अगेंस्ट? ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट हुई थी। इसके लीडर कौन थे? रघु बनगारे, रघु भानगारे, ठीक है, ये लीडर थे किसके? कोली अपराइजिंग की, ठीक है। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है कोली अपराइजिंग भी। नेक्स्ट है खासी रिवोल्ट, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है खासी रिबेलियन और खासी रिवोल्ट, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो ऐसे याद रखोगे क्योंकि असम और मेघालय में थोड़ी सर्दी होती है, तो सर्दी में क्या लगी? खांसी। तो खांसी रिवोल्ट आपको याद रहेगा कहाँ पे हुआ था? असम और मेघालय में। कब हुआ था ये? 1829 और 1832 के बीच में देखने को मिलता था खांसी रिवोल्ट, ठीक है, हुआ था कहाँ पे? असम और मेघालय में। इसके लीडर किसकी अध्यक्षता में ये हुआ था? तीरथ सिंह और बोर मानिक सिंह की अध्यक्षता में हुआ था, ठीक है। क्यों हुआ था कि जो ब्रिटिश क्या करना कर रहे थे, कंस्ट्रक्ट कर रहे थे रोड यहाँ पे, तो जिसकी वजह से ये ट्राइबल ने मूवमेंट किया था, रिवोल्ट किया था, ठीक है। कौन सा? खासी रिवोल्ट। कब से कब तक हुआ था ये? 1829 से लेकर 32 के बीच में, ठीक है।
नेक्स्ट हम पढ़ते हैं, नेक्स्ट रिवोल्ट पढ़ते हैं, Tribal Revolt संबलपुर आउटब्रेक। ये कब हुआ था? 1827 से लेकर 40 में हुआ था ये संबलपुर आउटब्रेक। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है ईयर, ये भी रिमेंबर रखोगे। कहाँ पे ये हुआ था? उड़ीसा में हुआ था, ठीक है। लीडर कौन थे? सुरेंद्र लाल थे, सुप्रीम इंपॉर्टेंट, जिनकी अध्यक्षता में हुआ था। क्यों हुआ था कि जो ब्रिटिश थे वो इंटरनल अफेयर इस संबलपुर जो स्टेट थी तब कहाँ पे, उड़ीसा में, तो उसमें फ्रीक्वेंट इंटरफेरेंस कर रहे थे ब्रिटिशर्स, जिसकी वजह से ये हुआ था संबलपुर आउटब्रेक और संबलपुर रिवोल्ट। कब हुआ था? 1827 से लेकर 40 में हुआ था उड़ीसा में। नेक्स्ट है बुंदेला, बुंदेला रिवोल्ट, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है बुंदेला रिवोल्ट। कब हुआ था ये? 1842 में। कहाँ पे देखने को मिला था ये? मध्य प्रदेश में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, ये भी रिमेंबर रखोगे। नेक्स्ट हम इसके बारे में आगे पढ़ते हैं बुंदेला रिवोल्ट के बारे में। तो इसके लीडर कौन थे बुंदेला रिवोल्ट के, जिनकी अध्यक्षता में ये हुआ था? मधुकर शाह और जवाहर सिंह, ठीक है। कौन थे? मधुकर शाह और जवाहर सिंह थे लीडर। और रीजन क्या था? जो ब्रिटिश की लैंड रेवेन्यू पॉलिसी, पॉलिसीज थी जिनकी वजह से ये रिवोल्ट देखने को मिला। नेक्स्ट Tribal Revolt देखते हैं हम, सतारा डिस्टर्बेंस, जो कब से कब तक हुआ था? 1840 से लेकर 41 के बीच में। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट, किसकी अध्यक्षता में, कौन लीडर थे जिनकी अध्यक्षता में ये सतारा डिस्टर्बेंस देखने को मिला, ठीक है। ये थे धार राव पवार और नार सिंह, सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये दो लीडर थे। क्यों हुआ था? क्योंकि जो प्रताप सिंह थे वो ब्रिटिशर ने क्या किया था, डिपोज कर गए थे जो पॉपुलर लीडर थे किसके, सतारा की, तो जिसकी वजह से ये, ठीक है, जिन्होंने जो प्रताप सिंह थे इन्होंने क्या किया था, वायलेट किया था किसको, सब्सिडरी अलायंस, जिसके चलते डिपोज किया था ब्रिटिशर ने प्रताप सिंह को। तो इसी की वजह से सतारा डिस्टर्बेंस देखने को मिला था 1840 और 1841 में। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। किसकी अध्यक्षता में? धर, धर राव और नरसिंह। सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये दो नाम है, एज it is remember रखोगे आप। नेक्स्ट है कूका, कूका मूवमेंट, और इसको बोलते हैं नामधारी मूवमेंट भी बोलते हैं। कब से कब तक हुआ था ये? 1845 से लेकर 1872 के बीच में हुआ था। कहाँ पे? पंजाब में। इसके फाउंडर कौन थे? राम सिंह, जिनको बालक सिंह भी बोला जाता है और भगत जवाहर माल भी बोला जाता है इन्हीं को, ठीक है। इनकी अध्यक्षता में ये हुआ था। ये फाउंडर थे किसके? कूका मूवमेंट के। हेडक्वार्टर कहाँ पे था इसका? हजारा में, जो प्रेजेंट डे जालंधर डिस्ट्रिक्ट का पंजाब में है, ठीक है। ये हुआ क्यों था? एक प्योरिटी, प्योरीफाई करना किसको? सिख रिलीजन को, तो इसके चलते ये मूवमेंट हुआ था, ठीक है। कौन सा? कूका मूवमेंट या नामधारी मूवमेंट, ठीक है। क्योंकि जो सिख कम्युनिटी में एक तो कास्टिज्म, कास्ट सिस्टम ठीक है, और ड्रग्स वगैरह के चलते ये जो मूवमेंट, कूका मूवमेंट देखने को मिला था कब? 1845 से लेकर 1872 के बीच में, कहाँ पे? पंजाब में, ठीक है, सुप्रीम इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, और खोंड अपराइजिंग जो कब से कब तक हुई थी? खोंड अपराइजिंग सुप्रीम इंपॉर्टेंट है। खोंड अपराइजिंग ये हुई थी 1837 से लेकर 1914 में। कहाँ पे हुई थी? उड़ीसा में हुई थी ये भी। और लीडर इसके कौन थे? चक्रा बिश्नोई। सुप्रीम इंपॉर्टेंट, ये भी नाम रिमेंबर रखोगे आप, ठीक है, चक्रा बिश्नोई। और किसके, ठीक है, अगेंस्ट किसके हुआ था? क्योंकि ब्रिटिशर ने क्या कर दिया था, एक तो ह्यूमन सेक्रीफाइस को क्या कर दिया था, सप्रेस कर दिया था, जिसके चलते हुआ था, न्यू टैक्सेस लगाए गए थे ज़मींदार के, ज़मींदार ने तो, और इनकी जगहों पे ज़मींदार आए थे, जिसकी वजह से ये खोंड अपराइजिंग देखने को मिली। कहाँ पे? उड़ीसा में। कब? 1837 से लेकर 1914 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट रिवल्ट देखते हैं, tribal revolt, Koya revolt. Supreme important is Koya revolt. कब से कब तक हुआ था ये? 1879 से लेकर 1880 में हुआ था। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। इसके लीडर कौन थे? टोमा सोरा और राजा अनंत्यार। सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये दो नाम हैं, ये भी रिमेंबर रखोगे। क्यों हुआ था? जो एक पुलिस की, जो ब्रिटिश पुलिस की एक ऑपरेशन पॉलिसीज थी उसकी वजह से, और मनी लेंडर न्यू रेगुलेशन थी, ठीक है, जो क्या कर रही थी, इनको जो कोया के लोग थे उनको उनके कस्टम, कस्टमरी राइट से जो है उनको, ठीक है, इग्नोर कर रही थी, जिसकी वजह से ये क्या हुआ था कि वो जो उनका फॉरेस्ट में जो कस्टम बनाना उस एरिया में वहाँ जाने के लिए उनको मना करते थे, तो जिसकी वजह से कोया रिवल्ट हुआ था 1879 से लेकर 1880 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, एज it is remember रखोगे आप। नेक्स्ट है Munda revolt, supreme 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 important, हर एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलता है। कौन सा? मुंडा रिवल्ट से। ये कब से कब तक हुआ था? 1899 से लेकर 1900 में हुआ था। सुप्रीम इंपॉर्टेंट कहाँ पे हुआ था? ये भी छोटा नागपुर रीजन झारखंड में हुआ था, ठीक है। तो इस रिवल्ट को, मुंडा रिवल्ट को क्या दूसरे नाम से भी जाना जाता है? उलगुलान, उलगुलान नाम से भी जाना जाता है। उलगुलान मीन्स ग्रेट रिवल्ट के नाम से भी, ठीक है। तो मुंडास कौन थे? ठीक है, इनको बोलते हैं कुंट कठीदार, कुंट, कुंट, कुंठ कटीदार या ओरिजिनल क्लीनर ऑफ फॉरेस्ट के नाम से भी जाने जाते हैं। कौन? मुंडाज, ठीक है। सुप्रीम इंपॉर्टेंट ये ला, ये लाइन भी आप एज इट इज रिमेंबर रखोगे। तो किसकी अध्यक्षता में ये हुआ था मुंडा रिवल्ट? ये बिरसा मुंडा की अध्यक्षता में हुआ था। इसके लीडर कौन थे? Birsa Munda. Supreme important line है, एज इट इज रिमेंबर रखोगे। तो किसके अगेंस्ट हुआ था? ब्रिटिश मर्चेंट्स और मनी लैंडर के अगेंस्ट हुआ था। तो बिरसा मुंडा की बर्थ एनिवर्सरी पे ही, जो इनकी बर्थ एनिवर्सरी कब बनाई जाती है? नवंबर 15 को। तो ये दिन क्या बनाया जाता है? जनजातीय गौरव दिवस या ट्राइबल प्राइड डे भी मनाया जाता है। किसकी याद में? बिरसा मुंडा की बर्थ एनिवर्सरी पे बनाया जाता है, ताकि जो मुंडा ट्राइब ने जो फ्रीडम के लिए जो कंट्रीब्यूशन किए थे तो उनकी, ठीक है, याद में ये बनाया जाता है।
जनजातीय गौरव दिवस या tribal pride day supreme important है, ये रिमेंबर रखोगे, ये भी बहुत एग्जाम में पूछा जाता क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं और कोल अपराइजिंग देखते हैं। क्या Kol uprising, supreme important is Kol uprising. कब से कब तक चली थी ये कोल अपराइजिंग? 1831 से लेकर 32 में हुई थी। कहाँ पे हुई थी ये? झारखंड में, छोटा नागपुर रीजन झारखंड में हुई थी, ठीक है। इसके लीडर कौन थे? बूढ़ो भगत, जो भगत और मधारा महातो और गंगा नारायण, ये इसके मेन लीडर थे। किसके? कोल अपराइजिंग के। तो कहाँ पे हुआ था ये? Chota Nagpur region of Jharkhand. Against किसके में हुआ था ये? ब्रिटिश और मनी लैंडर के अगेंस्ट हुआ था ये कोल अपराइजिंग, ठीक है। तो नेक्स्ट अपराइजिंग देखते हैं, ट्राइबल अपराइजिंग नाइकाड रिवोल्ट देखते हैं, ठीक है। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है नाइकाड रिवोल्ट। कब से कब तक हुआ था ये? ये 1858 से लेकर 1868 में हुआ था। कहाँ पे? पंचमहाल एरिया ऑफ गुजरात में देखने को मिला था, ठीक है। और इसके लीडर कौन थे? रूप सिंह और जोरिया भगत। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है, ये भी रिमेंबर रखोगे। किसके अगेंस्ट हुआ था ये? ब्रिटिश पॉलिसी ऑफ एक्सपेंशनिज्म और इंटरफेरेंस जो ब्रिटिशर कर रहे थे उसके अगेंस्ट हुआ था नाइकाड रिवोल्ट। कहाँ पे? Panchmahal area of Gujarat. Supreme important है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और अगला ट्राइबल रिवोल्ट देखते हैं, कचनाग या कचौ नागा रिवोल्ट कब हुआ था? 1882 में हुआ था। सुप्रीम इंपॉर्टेंट कंचनाग रिवोल्ट कब हुआ था? 1882 में। कहां पे हुआ था? कचार, असम में देखने को मिला था ये। लीडर कौन थे? शंभुधना। शंभुधना लीडर थे जिनकी अध्यक्षता में हुआ था। क्यों हुआ था? किसकी अगेंस्ट में हुआ था? ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू पॉलिसी के अगेंस्ट हुआ था। कौन? कचनाग रिवोल्ट। कहां पे? कचार, असम में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, रामपा रिबेलियन, ठीक है, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है रामपा रिबेलियन। रामपा रिबेलियन कब से कब तक हुआ था ये? 1822 से लेकर 18 सॉरी 1922 से लेकर 1924 में हुआ था। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट किसकी लीडरशिप में हुआ था? अलूरी सीतारामा राजू की अध्यक्षता में हुआ था। सुप्रीम इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो क्यों, किसकी अगेंस्ट हुआ था? ठीक है, तो एक ब्रिटिशर ने एक, ये किसकी प्रोटेस्ट में हुआ था? ब्रिटिशर ने क्या किया था? एक मद्रास फॉरेस्ट एक्ट निकाला था। कहाँ पे? 1882 में मद्रास फॉरेस्ट एक्ट विशाखापट्टनम में निकाला था। इस एक्ट के थ्रू क्या कि जो ट्राइबल पीपल थे उनको रिस्ट्रिक्टेड किया गया था कि उनकी फ्री मूवमेंट फॉरेस्ट एरिया में रिस्ट्रिक्ट की गई थी और उनको प्रिवेंट किया गया था कि एक ट्रेडिशनल कल्टीवेशन जिसको पुडू बोलते हैं, ये भी शिफ्टिंग कल्टीवेशन की एक टाइप है, उसको करने के लिए मना कर दिया गया था। और फॉरेस्ट फायर, ठीक है, फॉरेस्ट में वुड को फायर करने के लिए भी मना किया था, तो जिसकी वजह से ये रामपा रिबेलियन देखने को मिला था। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। किसकी अध्यक्षता में? अलूरी, अलूरी सीतारामा राजू की अध्यक्षता में 1922 से लेकर 24 में। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में, ठीक है, सुप्रीम इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, और नेक्स्ट Tribal Revolt देखते हैं, Orion revolt, supreme important is Orion uprising. कब से कब तक हुई थी ये? ठीक है, तो ये हुई थी 1914 से लेकर 1915 में हुई थी। कहाँ पे? झारखंड में हुई थी, छोटा नागपुर एरिया ऑफ झारखंड। ठीक है, तो लीडर कौन थे इसके जिनकी अध्यक्षता में ये ओरियन अपराइजिंग हुई थी? ये थे जात्रा भगत, ताना भगत। ठीक है, किसके अगे-, फेवर में हुई थी? एक तो मोनोथीज्म, ठीक है, जो बिलीफ रखते थे एक गॉड में, गॉड में, और ठीक है, और किसके अगेंस्ट हुआ था? मीट, लिकर और ट्राइबल डांस के अगेंस्ट हुआ था। तो बाद में चलते ब्रिटिश ने इसको सप्रेस कर दिया था। ये था ओरियन अपराइजिंग। कहाँ पे हुआ था? छोटा नागपुर में हुआ था। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जतरा भगत और ताना भगत की अध्यक्षता में। कब हुआ था? 1914 से लेकर 1915 में झारखंड में। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, तारो कुकी राइजिंग या इसको बोलते हैं द ग्रेट कुकी रेबिलियन। कब हुआ था ये? 1917 से लेकर 1919 में। कहाँ पे हुआ था? मणिपुर में हुआ था। सुप्रीम इंपॉर्टेंट है। तो किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जदोनाग, जदोनंग एंड रानी गदेन, गादिन लियू। ठीक है, रानी गादिन लियू और, अ, जदोनाग, जदोनंग, इनकी अध्यक्षता में ये तारो कुकी राइजिंग देखने को मिली थी। कब? 1917 से लेकर 1919 में। ठीक है, तो हुआ क्या था कि ब्रिटिश डिमांड कर रहे थे, अ, ठीक है, कॉप्स की, जो मणिपुर किंग से कर रहे थे कितनी, और मणिपुर, जो मणिपुर के किंग थे उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो 2000 मैन देंगे किसको? ब्रिटिशर को। ठीक है, बट कुकी चीफ जो थे वो रिफ्यूज कर देते हैं और वार डिक्लेयर कर देते हैं। ठीक है, कॉलोनी के खिलाफ। कब? 1917 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट थी, इसी को बोलते हैं तारो कुकी राइजिंग या द ग्रेट कुकी रिबिलियन। ठीक है, तो नेक्स्ट अगला रिबिलियन देखते हैं, अगला Tribal Rebellion और मूवमेंट देखते हैं। कौन सा था? जेलिंग्रोंग, जेलिंग्रोंग मूवमेंट। जेलिंग्रोंग मूवमेंट जो कब से कब तक चला था? 1920 से लेकर 1935 में हुआ था। कहाँ पे? ये भी मणिपुर में हुआ था। इसके किसके, किसकी लीडरशिप में हुआ था ये? हाइपो जोदंग और रानी गैदेन लियू की अध्यक्षता में हुआ था। ऑब्जेक्टिव क्या था कि डिफेंड करना पॉलिटिकल राइट जो इंटीग्रेट करते थे कॉमन होमलैंड के में किसको? जेलिंग्रोंग को। ठीक है, तो ये इसकी वजह से ये चलाया गया था। कहाँ पे? मणिपुर में। किसके द्वारा चलाया गया था? ज-, जदोनंग, जदोनंग और रानी गैदिन लियू की अध्यक्षता में चलाया गया था ये मूवमेंट। कहाँ पे? मणिपुर में। कब से कब तक? 1920 से लेकर 1935 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, the Chenchus, Chenchus revolt, supreme important है द चेंचूज रिवोल्ट। ये आंध्र प्रदेश के नालामाला हिल में देखने को मिला था। ठीक है, कौन सा? चेंचूज रिवोल्ट। कब से कब तक हुआ था ये? 1817 से लेकर 1922, सॉरी 1917 से लेकर 1922 में देखने को मिला था। क्या? द चेंचूज रिवोल्ट। ठीक है, तो किसकी लीडरशिप में ये हुआ था? के हनुमंथु, के हनुमंथु की अध्यक्षता में ये हुआ था। क्यों क्यों हुआ था ये? क्योंकि ब्रिटिश कंट्रोल फॉरेस्ट पे बढ़ता जा रहा था, तो जिसकी वजह से ये चेंचूज रिवल्ट हुआ था। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। ठीक है, कब हुआ था? 1917 से लेकर 1922 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कित्तूर अपराइजिंग, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है ये भी। कित्तूर अपराइजिंग ये कब से कब तक हुई थी? 1824 से लेकर 29 में हुई थी। ठीक है, कहाँ पे हुई थी? कर्नाटका के कित्तूर में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट किसकी अध्यक्षता में हुई थी? कौन लीडर थे इसके? चेन्नम्मा, चेन्नम्मा थी इसकी लीडर। ये क्वीन ऑफ कित्तूर थी। ठीक है, क्यों हुआ था? जो कित्तूर के राजा थे जिनका नाम था रुद्र दसई, जब उनकी डेथ हो जाती है तो उनका कोई नेचुरल हेयर नहीं होता है, उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं होता है, तो जिसके चलते ये रिवल्ट होता है। ठीक है, तो कित्तूर को अनेक्स कर देता है ब्रिटिश एम्पायर। ठीक है, तो ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से भी पहले की बात है। तो इसी की वजह से जो चेन्नम्मा थी उन्होंने एक गुरिल्ला वारफेयर चलाया था। ठीक है, उसके बाद इनकी जो चेन्नम्मा थी वो मृत्यु हो जाती है उनकी, उनको तो उसके बाद कौन चलाता है? संगोली रायना, ये लेफ्टिनेंट होते हैं चेन्नम्मा के, वो कंटिन्यू करते हैं गोरिल्ला वार कब तक? 1829 में, और बाद में वो भी कैप्चर हो जाते हैं, तो जिसके चलते ये मूवमेंट खत्म हो गया था कित्तूर अपराइजिंग। ठीक है, तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, गडकरी अपराइजिंग, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है गडकरी अपराइजिंग भी, ये भी बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन। गडकरी अपराइजिंग कब हुई थी? ये 1844 में हुई थी। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। किसकी लीडरशिप में हुई थी? दाजी कृष्ण पंडित, दाजी कृष्ण पंडित की अध्यक्षता में हुई थी। ठीक है, तो ये रिवल्ट क्यों हुआ था? ये रिवल्ट हुआ था 1844 में, क्योंकि जो ब्रिटिशर के आर्बिट्रेरी मेथड थे किसको लेकर? गडकरी लोगों को लेकर, और लैंड रेवेन्यू डिसमिसल सर्विस से उनको कर दिया गया था, तो जिसके चलते ये किसने किया था और किसकी सुपरविजन में? मामलतदार की सुपरविजन में। मामलतदार कौन होते हैं? Hand of head of revenue administration होते हैं। कौन? मामलतदार। तो जिसकी वजह से ये चला था गडकरी अपराइजिंग। किसकी अध्यक्षता में? दाजी कृष्ण पंडित की अध्यक्षता में। कहां पे? महाराष्ट्र में। कब? 1844 में। सुप्रीम इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और वाघेरा अपराइजिंग, सुप्रीम इंपॉर्टेंट है वाघेरा अपराइजिंग भी। ये कब हुई थी? 1818 से लेकर 1820 में हुई थी। कहाँ पे? बड़ौदा। ठीक है, बारोड बड़ोदरा, बड़ोदरा में हुई थी। प्रेजेंट डे वडोदरा गुजरात में देखने को मिलता है ये बड़ौदा। ठीक है, तो लीडर कौन थे? ओखा मंडल, सुप्रीम इंपॉर्टेंट ओखा मंडल थे। वाघेरा अपराइजिंग के लीडर कौन थे? ओखा मंडल। अगेंस्ट किसके हुआ था? ये भी ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट हुआ था। ठीक है, तो आज हमने कितने रिवल्ट देखे?
Tribal revolt देखे कितने? 28 जो सुप्रीम इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से, ठीक है? तो ठीक है, आज का टॉपिक यही होता है समाप्त। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। अगर आपने वीडियो लाइक नहीं की तो आप लाइक करें, इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है तो मैं डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी दे दूँगा, आप फर्दर अपडेट के लिए उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद, thank you thank you for watching.